सो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बढ़िया होंगे, मस्त होंगे, एकदम फिट एंड फाइन होंगे, बिल्कुल इसी तरीके से पढ़ रहे होंगे जैसे आपको पढ़ाया जा रहा है। बाकी आपने अगर पिछली क्लास नहीं देखी है तो प्लीज एक बार जाके पिछली क्लासेस को जरूर चेक कर लो, ठीक है। बाकी सारे कॉन्सेप्ट्स, क्योंकि आपको चीजें क्लियर करनी है, कॉन्सेप्ट्स को पूरा क्लियर रखना है, तो आपको वो बेस बनाकर चलना पड़ेगा जिस बेस के ऊपर आपको सारी चीजें पढ़नी है। तो अगर एक बार देखिए, अगर नहीं है तो ज्यादा देर की कहाँ बात है, ठीक है, 15-20 मिनट लगेंगे आपको तो निपटाने में, खत्म करके उसे आ जाओ, ठीक है। मैं इतने यहीं मिलूंगा, जल्दी आना, इतने मैं यहीं पे हूं, पक्का ना, देख लो। चलो अब बात करें अगर आज की क्लास की, ठीक है, तो आज की क्लास में हम पढ़ने जा रहे हैं, देखो लास्ट क्लास में हमने डिस्कस किए थे question number 1 2 3 surface area and volumes के। अबे ठीक है, तो अगर 1 2 3 क्वेश्चन हमने डिस्कस कर लिए थे तो आज बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 4 की। देखते हैं जरा क्वेश्चन नंबर 4 में क्या दिया हुआ है, क्या चीजें हमें पढ़नी है। तो क्वेश्चन नंबर अगर 4 की बात करें, a cubical block of side 7 centimetre. एक क्यूबिकल ब्लॉक है जिसकी साइड कितनी है, 7 सेंटीमीटर। तो क्यूबिकल ब्लॉक बना लेंगे सरमाउंटेड बाय अ हेमिस्फीयर। तो चलो एक क्यूबिकल ब्लॉक बना लेते हैं जरा। कुछ इस तरीके से रहा होगा, ये रहा आपका क्यूबिकल ब्लॉक। अगर ये आपका क्यूबिकल ब्लॉक है तो कह रहा है ये क्यूबिकल ब्लॉक ऐसा है जिसकी साइड 7 सेंटीमीटर है, छोड़ो, सरमाउंटेड है किससे, हेमिस्फीयर से, यानी इसकी खोपड़ी पर, इसकी खोपड़ी पर क्या रखा है, हेमिस्फीयर रखा है। अगर ये हमारी खोपड़ी पर रख दे तो क्या, कुछ नहीं, हम इसको कुछ कह थोड़ी पाएंगे। चलो भैया ये एनसीईआरटी है, इसको तो कोई कुछ नहीं कह पाया, आज तक कोई कुछ नहीं कह पाया, हम क्या कह देंगे भाया। कुछ इस तरीके से रहा होगा भैया, इसके सर पर हेमिस्फीयर। यानी कहने का मतलब क्या है, आप एक रूबिक्स क्यूब लो, ठीक है, और उसी के शेप की, मतलब उसी साइज की एक कटोरी रख दो उल्टी, तो कुछ ऐसा आपको दिखाई देगा। अब यहां से जरा आप एक बात समझ लो मेरी, एक छोटी सी बात समझना जरा, सिंपल सी बात मैं आपको क्या समझाना चाहता हूं, मैं ये समझाना चाहता हूं कि क्वेश्चन में कहा है जो क्यूबिकल ब्लॉक है ना, उसकी साइड 7 सेंटीमीटर की है। तो मैंने मान लिया ये मेरा क्यूबिकल ब्लॉक है और इसकी ये जो साइड है ना, ये 7 सेंटीमीटर की है।
ये वाली साइड कितने सेंटीमीटर की है? सेवन सेंटीमीटर की है। लेकिन देखा तो ये जा रहा है ना, अगर इसी सरफेस पे मैं ऐसे करके यहाँ से लाइन खींच दूँ तो ये भी तो सेवन की होगी। क्यों? क्योंकि जितनी दूरी ये है उतनी ही दूरी ये है, सेम ही तो दूरी मार्क की है मैंने भाई, वो पूरा का पूरा उसमें आ रहा था, आ रहा था, तो अगर यहाँ से यहाँ तक की लंबाई सेवन है तो यहाँ से यहाँ तक की भी सेवन होगी और वो ऊपर वाली भी सेवन ही होगी। तो अगर ये वाली भी सेवन है तो मुझे पता चल गया कि भैया हेमिस्फीयर का जो डायमीटर है वो कितने का है, सेवन सेंटीमीटर का। यानी कहने का मतलब यहाँ पे डायमीटर और साइड्स बराबर है। जैसे आपको पता था कि क्यूबिकल की साइड क्या है, सेवन सेंटीमीटर है, तो जो साइड बन रही है वही डायमीटर बन रहा है सेवन। लेकिन डायमीटर सेवन है तो आप जानते हैं रेडियस हाफ हो जाती है, seven upon two centimetre. Radius half हो जाती है तो रेडियस हो जाएगी सेवन अपॉन टू सेंटीमीटर। आगे क्या कहता है क्वेश्चन, कह रहा है what is the greatest diameter hemisphere can have. Hemisphere का ग्रेटेस्ट डायमीटर सेवन का ही हो सकता है। क्यों? क्योंकि अगर सेवन से बड़े डायमीटर का मैंने हेमिस्फीयर ले लिया तो वो क्यूबिकल ब्लॉक अंदर चला जाएगा, ठीक है, कटोरी के अंदर ढक जाएगा, और अगर ढक जाएगा तो ये फिगर नहीं बन पाएगी। क्यों? क्योंकि उसने माउंटेड कहा है, उसने ये नहीं कहा ढका हुआ है, उसने माउंटेड कहा है। माउंटेड का मतलब है कि पक्का क्यूब के ऊपर ही आपका हेमिस्फीयर रखा हुआ है। तो ग्रेटेस्ट डायमीटर कितने का हो सकता है, सेवन सेंटीमीटर का हो सकता है। कह रहा है find the surface area of solid. हमसे कह रहा है कि भैया Surface Area निकालो किसका, सॉलिड का। तो आ जाओ भैया, हमसे कुछ कहे और हम ना करें, ऐसा कैसे होगा भैया। Surface Area of solid मैंने आपको कल भी पढ़ाया था, ठीक है, यानी पिछली क्लास में भी आपको बताया था कि अगर आपको Surface Area निकालना है किसी भी सॉलिड का तो आप ये देख लो भैया मैं किस किस हिस्से को टच कर सकता हूं, जिस जिस हिस्से को मैं टच कर पाऊंगा वही वही बन जाएगा मेरा Surface Area उस सॉलिड का। अब इसमें देखते हैं क्या क्या टच कर सकते हो। देखो भाई ये दोनों तो ज्वाइंटेड फिगर है, ये तो आप ऐसे समझो जैसे रूबिक्स क्यूब थी उसके ऊपर आपने हेमिस्फीयर रख दिया। तो अब इस सर्कल को तो मैं नहीं छू सकता क्योंकि अब वो हेमिस्फीयर हट तो सकता नहीं है, ठीक है, वो उसमें बना हुआ है, जुड़ा हुआ है, जुड़ा हुआ है। तो मैं इस वाले सरफेस को, इस वाले सरफेस को, इसको तो मैं टच ही नहीं कर सकता। अगर इसे मैं टच ही नहीं कर सकता तो इसका मतलब है कि मेरा हेमिस्फीयर का बॉटम तो है ही नहीं, टॉप तो वैसे भी नहीं है उसके पास फिलहाल। भाई टॉप उसके पास है नहीं क्योंकि वो सर्कुलर है, बॉटम था सर्कल बनना था, वो हम ले नहीं सकते। तो सिर्फ और सिर्फ क्या ले सकते हैं, ये वाला हिस्सा, ये जो ऐसे करके घूम रहा है, और इसी घूमने वाले हिस्से को मैंने आपको पढ़ाया, इसी को कहा जाता है सीएसए ऑफ हेमिस्फीयर।
आपको क्या लेना है? C S A of hemisphere. उसके बाद आगे चलते हैं। अब अगर आप देखो यार, समझो आपको पता है कि मैं इस वाले सर्कल को नहीं ले सकता। चलो मैं इस वाले सर्कल को मार्क करता हूं, कोशिश करता हूं जरा सा। आपको पता है कि भैया मैं इस वाले सर्कल को नहीं ले सकता, बहुत अच्छे से पता है आपको। अब अगर मैं इस वाले सर्कल को नहीं ले सकता तो ये वाला जो सर्कल है ये क्यूब की ऊपर वाली साइड पे, अगर मैं इसे ले नहीं सकता, लेकिन ये वाला जो सर्कल है ये क्यूब की ऊपर वाली साइड पे है। अगर ये क्यूब की ऊपर वाली साइड पर है तो मतलब मुझे क्यूब की ये वाली साइड जो है इसमें से इतना हिस्सा नहीं चाहिए। अब आप देखो, अगर मैं ऐसा कर दूं, मैं टोटल Surface Area ले लूं क्यूब का। टोटल Surface Area लेने से मतलब क्या है? टोटल Surface Area लेने से मतलब है मैंने इसकी छह की छह सरफेस ले ली। किसी भी एक क्यूब की छह ही सरफेस होती है। आप रूम में बैठे हो, इमेजिन कर लो, चार दीवार, छत, जमीन, टोटल छह ही सरफेस है। अब जो छत है उसमें से एक हिस्सा ये वाला तो है ही नहीं, और जब मैंने टोटल Surface Area लिया तो मैंने वो ले लिया, मैंने वो हिस्सा ले लिया जो एक्चुअल में था ही नहीं। ये सर्कुलर हिस्सा था ही नहीं, लेकिन टोटल Surface Area में मैंने इस सर्कुलर हिस्से को ले लिया। अब अगर मैंने ये गलती से ले लिया तो मुझे तो ये कम करना पड़ेगा, जो चीज है ही नहीं वो मैंने ले ली, अब अगर ले ली तो वो मुझे कम करनी पड़ेगी। तो मतलब कहने का मतलब है कि मुझे इस सर्कल को कम करना पड़ेगा, और इस सर्कल को कम करने के लिए आप बाद में माइनस करेंगे पाई आर स्क्वायर, क्योंकि किसी भी सर्कल का एरिया क्या होता है, पाई आर स्क्वायर. तो आप उसमें बाद में क्या घटा देंगे, पाई आर स्क्वायर को घटा देंगे। का कुछ इस तरीके का फॉर्मूला बन जाएगा। फॉर्मूला पुट कर लो, C S A of hemisphere two pi R square plus T S A of cube होता है six A square minus pi R square. Two pi R square में से पाई आर स्क्वायर माइनस करेंगे तो पाई आर स्क्वायर बचेगा प्लस सिक्स ए स्क्वायर बचेगा। आप सारी वैल्यू रख सकते हैं। आप पाई की value twenty two upon seven, R की वैल्यू क्वेश्चन में सेवन अपॉन टू आ रही है, ए की वैल्यू सेवन। सारी वैल्यूज आपको दी हुई है ऊपर, ठीक है, लिखी हुई है मैंने। सेवन से सेवन कट कीजिए, टू से इलेवन टाइम्स कट कीजिए, और इलेवन को अगर सेवेंटी, सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो seventy seven by two plus seven six जब forty two, forty two into seven, seven two जब फोर्टीन का फोर कैरी लगा वन, और उसके बाद आप सेवन की फोर में twenty eight and one twenty nine, that means two ninety four.
अब 2 से आप 77 को डिवाइड कर लें तो मेरे हिसाब से टू थ्री जा सिक्स, टू एट जा सिक्सटीन, थर्टी एट पॉइंट फाइव आ रहा है, प्लस में टू नाइन्टी फोर है। इन दोनों को आपस में ऐड कर लें तो पॉइंट पाँच आ जाएगा पीछे, और ये हो जाएगा आठ चार बारह का दो, कैरी लगा एक, नौ दस, तीन तेरह का तीन, कैरी लगा एक, दो और एक तीन, यानी ये हो जाएगा three thirty two point five centimetre square. कितना हो जाएगा? Three thirty two point five centimetre square. यही आपका क्या हो जाएगा आंसर, यही आपका क्या हो जाएगा आंसर। तो यानी कहने का मतलब है कि अगर आपको एक बार ये पता चल गया कि आपको फिगर क्या लेनी है, किस हिसाब से लेनी है, ठीक है, फॉर्मूला कैसे बन रहा है, उसके बाद की चीजें बहुत आसान है। सिर्फ फॉर्मूले को लगाओ, वैल्यू रखो और वैल्यू रख के सॉल्व कर लो। सॉल्व करना उतनी बड़ी खीर है नहीं, इतनी बड़ी वैल्यू चीज है नहीं जो आपसे हो ना। तो कुल मिला के आपको बस फॉर्मूला लगा, फॉर्मूला बनाना आना चाहिए, मेन कहानी यही है। अगर आप फिगर समझ के फॉर्मूला बना लिया तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्वेश्चन में कोई परेशानी आपको होने वाली नहीं है, कोई परेशानी नहीं होगी आपको, इस बात की गारंटी है। चले चले अगले पे, ठीक है, तो इसे लिख लेना। चलो अगले पे चलते हैं, आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 4 के बाद क्वेश्चन नंबर 5। क्वेश्चन नंबर 4 के बाद क्वेश्चन नंबर 5। क्वेश्चन में खास फर्क नहीं है, यही चीज कह रहा है, a hemispherical depression is cut out from one face of a cubical wooden block. एक क्यूबिकल ब्लॉक है, इस तरीके का एक क्यूबिकल ब्लॉक है। इस क्यूबिकल ब्लॉक में से कह रहा है एक सरफेस से, सपोज इस वाले सरफेस से एक हेमिस्फीयर काट के निकाला। क्या काट के निकाला? एक हेमिस्फीयर। कहने का मतलब है क्यूब है, एक क्यूब है, उसमें से मैंने ऐसे करके काटा और हेमिस्फीयर को काट के निकाल लिया। तो कुछ इस तरीके की फिगर बन जाएगी, कुछ इसी तरीके की फिगर बन जाएगी। एक सॉलिड था वुडन ब्लॉक, उसमें से हमने हेमिस्फीयर को काट के निकाल लिया। आप इमेजिन कर सकते हो जैसे आप रूम में बैठे हो, तो जो आपके रूम की छत है ना, उस छत पे आपने ऐसे गोला काटा और उसे नीचे ऐसे कर्व करके काट दिया, और कर्व करके गोले के साथ जब वो कर्व कट के जाएगा तो वो पूरा का पूरा हेमिस्फीयर कहाँ हो जाएगा? बाहर। तो वो पूरा का पूरा हेमिस्फीयर बाहर चला गया। कोई बात नहीं भैया, बाहर चला गया। अब बचा क्या क्या देखो जरा, अब बचा क्या क्या है, हम कोशिश करके देखते हैं, अगर हो, हो गया तो काम, काम करना कुछ और था, हो कुछ और गया।
ये नहीं करना था भाई, हमेशा करना कुछ और चाह रहे हैं, हो कुछ और रहा है। कलर करेंगे यार, छोड़ो यार तुम, छोड़ो। चलो समझो यार, समझाते हैं आपको जरा। आप जरा समझो कि अगर ये कट के निकल गया होगा तो क्या क्या बचा होगा। इसमें पहले देख लेते हैं क्या दे रखा है। कह रहा है वुडन ब्लॉक कुछ ऐसा है जिसका डायमीटर, अ, एल है और वो एच के बराबर है। यानी आपकी जो एज है, क्वेश्चन में ये कहा है कि जो आपकी जो एज है, जो आपकी एज है वो एल की है। तो एल एज है तो मैंने पिछले क्वेश्चन में भी समझाया था, एल एज है तो एल ही डायमीटर होगी, क्योंकि जितनी लेंथ आपके क्यूब की साइड की है उसी पर तो वो पूरा सर्कल बना हुआ है, उसी पर बना हुआ है। तो अगर एल आपकी लेंथ एज है, यानी आपकी जो साइड है क्यूब की वो एल है, तो डायमीटर भी क्या होगा, एल, और डायमीटर एल है तो रेडियस हो जाएगी एल बाई टू। इतनी बातें क्लियर है? अगर इतनी बातें क्लियर है तो आपसे क्या मांगा है, कह रहा है Surface Area बता दो। Surface Area मांगा है सॉलिड का, Surface Area ऑफ सॉलिड। अब सॉलिड का Surface Area क्या क्या होगा, क्या क्या हिस्सा मैं ले सकता हूं, जरा समझते हैं। अब अगर मैं कहूं इस वाले हिस्से को तो मैं ले ही नहीं सकता, क्योंकि ये वाला पीस कहां गया कट के बाहर। लेकिन जब कोई भी चीज कट के बाहर जाती है तो वो अपने निशान छोड़ जाती है, मतलब उस शेप को तो छोड़ जाएगी ना जिस शेप में कटी है। भाई वो अगर ऐसे करके कटा है तो वो अपनी शेप तो छोड़ जाएगा, अपनी शेप छोड़ जाएगा से कहने का मतलब है ये वाला हिस्सा ऐसे डिजाइन यहीं छोड़ जाएगा, इस डिजाइन को यहीं छोड़ के, इस डिजाइन को यहीं छोड़ेगा, और छोड़ने से क्या होगा, इस डिजाइन को यहीं छोड़ेगा और ये जो हिस्सा है ये चला जाएगा, खुद खुद चला जाएगा, लेकिन अपनी शेप को, उस डिजाइन को, पैटर्न को वहीं छोड़ जाएगा। तो अगर छोड़ जाएगा तो मैं हाथ देकर इस हिस्से को टच कर पाऊंगा, और अगर मैं हाथ देकर इस हिस्से को टच कर पाऊंगा तो इसी हिस्से को कहते हैं CSA ऑफ हेमिस्फीयर। तो यानी मैं क्या टच कर पा रहा हूं, सबसे पहले, सबसे पहले मैं टच कर पा रहा हूं CSA of hemisphere, CSA of hemisphere plus और क्या कर सकता हूं मैं भैया, मैंने यहाँ पे क्या ले लिया, टोटल Surface Area ले लिया क्यूब का। क्यूब की तो मैं सारी साइड्स टच कर सकता हूं, सारी साइड्स टच कर सकता हूं, ठीक है, आप ये वाली कर सकते हो, ये वाली, ये वाली, लेकिन जिसमें से ये कट के गया होगा।
उसमें से ये वाला हिस्सा तो कट चला ही गया ना भैया, ये वाला हिस्सा तो कट के चला गया। अगर ये वाला हिस्सा कट के चला गया तो मैं इस हिस्से को तो ले ही नहीं सकता, और अगर मैं इस हिस्से को नहीं ले सकता और मैंने टोटल Surface Area ले लिया, इसका मतलब है मैंने इस वाले सरफेस में से ये सर्कल भी ले लिया। भैया ये आ, क्या है, क्यूब के ऊपर वाले सरफेस में इतना हिस्सा ऐसा है जो कट के चला गया, लेकिन क्यूब का ऊपर वाला सरफेस तो मैंने पूरा का पूरा ले लिया, ये हिस्सा कट के गया है, ये हमारे पास है ही नहीं, तो इसका मतलब मैंने फालतू ले लिया। ठीक है, मेरे से गलती हो गई, मैंने फालतू ले लिया। अगर फालतू ले लिया तो यू मुझे कम करना पड़ेगा। अब यू मुझे कम करना है तो सीधा सीधा क्या है, यू एक सर्कल है ना, ये इतना हिस्सा क्या है, सर्कुलर, ये एक हिस्सा सर्कुलर ही तो है, तो मतलब एक सर्कुलर हिस्सा जो मैंने फालतू ले लिया, अब वो मुझे माइनस करना पड़ेगा। और सर्कुलर हिस्सा क्या होता है, पाई आर स्क्वायर. एरिया में सर्कुलर हिस्सा कितना होता है, पाई आर स्क्वायर. अब अगर इतनी चीजें क्लियर हैं तो हमरी बिड़ू हमरे बिड़ू हमरे बिड़ू फॉर्मूला तो सब जानते ही हो ना। अरे अगर फॉर्मूला नहीं जानोगे तो सवाल कैसे करोगे? हेमिस्फीयर का क्या होता है, टू पाई आर स्क्वायर. ये कितना होता है, सिक्स ए स्क्वायर। ये कितना होता है, पाई आर स्क्वायर. और टू पाई आर स्क्वायर में से पाई आर स्क्वायर को माइनस करने का मतलब है पाई आर स्क्वायर को जन्म देना। देख रहे हो, जन्म दाहिने, पाई को पाई ही रहने दो, रेडियस एल बाई टू है उसे एल बाई टू लिख दो, प्लस सिक्स रेडियस एल है उसे एल लिख लो। तो देखोगे दोनों के पास एल स्क्वायर है, दोनों में से एल स्क्वायर को क्या किया जा सकता है, कॉमन। तो अगर दोनों में से एल स्क्वायर को कॉमन ले लिया तो अंदर क्या बचेगा, इसमें से एल स्क्वायर तो चला गया तो एक पाई बचेगा और नीचे चार बचेंगे, यानी पाई बाई फोर बचेगा, प्लस ये एल स्क्वायर था ये तो बाहर चला गया, यहाँ पे क्या बचा होगा, सिक्स। ज्यादा से ज्यादा आप एलसीएम और ले सकते हो, इतना एलसीएम और लेने के बाद इसी सेंटीमीटर स्क्वायर में आपका क्या तैयार हो जाएगा, आंसर। मैं कह रहा हूं ज्यादा से ज्यादा आप एलसीएम और ले सकते हो, आंसर शीट ने एलसीएम लेके दिया हुआ है, तो अगर आंसर शीट ने एलसीएम लेके दिया हुआ है तो आप समझ लो एलसीएम आपको लेना है, और एलसीएम लेते ही आपका आंसर क्या हो जाएगा, कंप्लीट। अब ये मत कहना आपको कैसे पता भैया आंसर शीट ने एलसीएम ले रखा है, यही तो एक्सपीरियंस है ना, इसी एक्सपीरियंस की तो बात है, यही तो खास है, वरना हम भी आपके जैसे ही हैं, हैं? हम भी तो आप ही के जैसे हैं, बस इतना ही तो खास है, इतना ही तो फर्क है, यही फर्क तो जान आना चाहिए। ठीक है, तो यानी कहा जा सकता है भैया हम समझ गए, ये कहा जा सकता है, पढ़ा जा सकता है कि जो इसका Surface Area आ रहा है टोटल, वो आ रहा है L square bracket pi by four pi upon four plus six. ठीक है, क्लियर है, सिंपल है, क्लियर है। अगर क्लियर है तो चलो भैया आगे की तरफ चलते हैं।
आगे की तरफ चलते हैं क्वेश्चन नंबर 6 पर। अब अगर हम बात करें क्वेश्चन नंबर 6 की, तो कह रहा है एक मेडिसिनल कैप्सूल है। भैया यहाँ भी दवाई, क्या करें, जिंदगी दवाइयों ने ही काट दी। अरे जिंदगी में दवाई खा खा के ही तो परेशान है भैया। चलो जी, हाँ अंगड़ाई हो गई, अंगड़ाई हो गई तो जरा सवाल पे आ जाओ। कह रहा है एक कैप्सूल है, ये राजी भैया हमारा कैप्सूल, वो बात अलग है हमरा आड़ा टेढ़ा बना है, लेकिन चलो कोई नहीं, समझने के लिए इतना बहुत है। अगर ये कैप्सूल है, और नहीं ऐसे ही बनाएंगे, ऐसे ही बनाएंगे, कैप्सूल है तो यहाँ पे आप एक गोला खींचो और एक गोला आप यहाँ खींचो, गोला गोला गोला, तो आपको देखने में दिखाई देगा कि भैया ये दो कटोरियां जुड़ी हुई हैं एक सिलेंडर के ऊपर। अगर इन सारे सरफेसों को अलग कर दो तो कुछ ऐसे ही तो हो रहा है, ये एक ये है, एक ये है और एक ये है। इन्हीं पूरे को जोड़ के तो है वो बना हुआ है पूरा कैप्सूल। तो यानी पूरा कैप्सूल कितने टुकड़ों से बना है? तीन टुकड़ों से, जिसमें से एक टुकड़ा सिलेंडर है और दो हेमिस्फीयर है। समझ आया? यानी जब एक कैप्सूल बना है तो कैप्सूल में एक्चुअल में तीन टुकड़े हैं। इसमें क्या है, दोनों एंड्स पर तो हेमिस्फीयर है और जो बीच वाला टुकड़ा है वो किस शेप का है? सिलेंड्रिकल शेप का। ऐसे जोड़ के ही तो वो पूरा कैप्सूल बना है। तो अगर इतनी बात समझ आ गई तो इसे मिटा देते हैं, तो सिर्फ समझाने के लिए था, ठीक है। तो कुछ इस तरीके की फिगर आपको दी हुई है। अब अगर ये फिगर दी हुई है तो मार्किंग कर लेते हैं क्या क्या दिया हुआ है। कह रहा है कैप्सूल कुछ ऐसा है जिसका डायामीटर पांच एम एम का है। किसी का डायामीटर पांच का है तो जो उसकी रेडियस होगी सेंटर से सर्कल तक की दूरी वो 2.5 की होगी। जानते हो ना, डायमीटर का आधा ही तो रेडियस होती है ना। और यहां भी सेंटर से सर्कल तक की दूरी जो उसकी रेडियस होगी वो 2.5 की होगी। तो रेडियस आपकी दोनों तरफ कितनी दी हुई है? 2.5। अब दोनों तरफ 2.5 है तो कह रहा है length of entire capsule. Entire capsule का मतलब है पूरे के पूरे कैप्सूल। पूरे कैप्सूल का लेंथ कह रहा है 14 mm। भैया यहां से यहां तक की पूरी 14 mm है, इतना हिस्सा पूरा। आप जानते हो पूरा कैप्सूल 14 का है, ढाई इधर है ढाई उधर है, तो मतलब 5 तो ये हो गया ना। अब इसमें बीच में बचा कितना होगा? 9 mm। भैया ढाई इधर हो गया ढाई इधर हो गया, तो 5 तो आपके दोनों एंड्स ने ले ली। भाई ढाई की लेंथ ये हो गई, ढाई की ये हो गई, तो ढाई और ढाई पांच। अब इस पूरे 14 में से जब ये दोनों हिस्सों ने 5 ले लिया तो बाकी बीच वाले सिलेंडर पे कितना बचा होगा? 9 एम एम ही बचा होगा, ठीक है। माइनस कर लो ना, 14 में से 2.55 को माइनस कर लो, ठीक है, तो वो 9 एम एम। अब अगर ये 9 एम एम है तो हमसे क्या मांग रहा है? कह रहा है find, find its surface Area. हमसे कह रहा है बिड़ू, क्या बता दो जी इसका Surface Area. आप जरा एक बात बताओ, अगर आपके पास कोई कैप्सूल होता है तो क्या आप उस कैप्सूल को तोड़ देते हो क्या? अगर आपको कोई कैप्सूल खाने को दिया है, हाँ माना वो खुल जाता है, लेकिन क्या उसे तोड़ देते हो क्या? हैं, खाते हो कैप्सूल ऐसी खा लेते हो ना नॉर्मल? तो कहने का मेरा मतलब ये है कि आप इस कैप्सूल को तोड़ोगे तो नहीं। अब कैप्सूल नहीं तोड़ोगे तो ये वाला जो हिस्सा है और ये वाला जो हिस्सा है ये हमें लेना तो है नहीं। अब आप समझ लो हेमिस्फीयर में जब आप उसका ये नहीं ले रहे, इधर उसका हिस्सा बनता नहीं, यानी आप समझ लो बॉटम नहीं ले रहे, टॉप उसका है नहीं, तो आपको एक्चुअल में हेमिस्फीयर का क्या लेना है, CSA, CSA of hemisphere. यहां भी हेमिस्फीयर का सीएसए ही तो इंटू टू कर लो, दो बार अलग अलग लिखने से CSA of hemisphere plus CSA of hemisphere, दो बार अलग लिखने से वो एक ही बात बनती है। आप सीधा क्या कर लो इंटू टू। बाकी क्या हिस्सा लेना है, अब देखो ये सिलेंडर है, इस सिलेंडर का ना तो मैं टॉप ले पा रहा हूं ना बॉटम ले पा रहा हूं, और जिस फिगर में टॉप और बॉटम नहीं ले पा रहा इसका मतलब उसमें क्या लिया जाएगा, सीएसए ऑफ सिलेंडर। इतनी कहानी ठीक है। CSA of hemisphere two pi R square होता है, ये टू पाई आर एच होता है। कुछ कॉमन हो रहा है तो कॉमन कर लो, हाँ हो रहा है जी, टू पाई आर कॉमन हो रहा है, कॉमन कर लो, तो इसमें बचा होगा टू आर, इसमें बचा होगा एच। वैल्यू रख लो सारी, पाई की value twenty two upon seven, R radius two point five की है, टू इंटू टू पॉइंट फाइव की है, और प्लस में क्या है nine, two into two point five five, five plus nine fourteen, तो वैल्यू आ रही है two into twenty two upon seven into two point five into में फोर्टीन। फोर्टीन सेवन से कितनी बार कट गया, टू बार, टू पॉइंट फाइव की टू में हो गई तो वो फाइव हो जाएगा, टू की ट्वेंटी टू में हो गई तो वो फोर्टी फोर हो जाएगा, forty four into five, forty four into five, two hundred and twenty M M square. यही आपका आंसर हो जाएगा, यही आपका क्या हो जाएगा answer, twenty two M M square, यही आपका आंसर हो जाएगा। तो यानी कहने का मतलब क्या है कि अगर आपको ये पता चल गया आपको क्या क्या लेना है, तो भैया जब ये हिस्से लेने ही नहीं थे तो इस वाले में क्या था, इस वाले में बचा सिर्फ ये वाला हिस्सा जिसे हम का, क्या कहते हैं सीएसए, इसमें बचा ये वाला हिस्सा जिसको हम क्या कहते हैं सीएसए, और बचा ये वाला हिस्सा, इसको भी क्या कहा जाता है सीएसए। ठीक है, क्योंकि ना तो किसी का टॉप आ रहा था ना बॉटम आ रहा था, तो इन सारे हिस्सों को ले लिया जो कि टोटल सीएसए बनाते हैं। तो अब हम कह सकते हैं कि यहां से हमने फाइंड कर लिया टोटल Surface Area, कह लो Surface Area of capsule.
अब आज हमने क्वेश्चन 3 डिस्कस कर लिए हैं, हमने तिगड़ी पूरी हो गई है, तिगड़ी बिगड़ी नहीं, बिगड़ेगी नहीं, तिगड़ी बहुत जबरदस्त है। तो क्वेश्चन आज हमने 3 पढ़े, तो 3 कौन कौन से पढ़े? Question number 4, question number 5 and question number 6। इन तीनों को हमने डिस्कस किया, इन तीनों के बारे में समझा। I hope आपको समझ आया होगा, आपको सारी चीजें क्लियर हुई होंगी जो हमने आपको पढ़ाया है। और ऐसे ही जानकारी के लिए, ऐसे ही समझने के लिए जुड़िए रहिए, अ, जुड़े रहिएगा हमारे YouTube चैनल MentorJi क्लासेस पर। तब फिर मिलेंगे अब हम अगली क्लास में, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, मस्त रहिए, पढ़ते रहिए, समझते रहिए और चीजों को करते रहिए।